So hello guys welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, अगर आपके आईफोन में ग्रीन लाइंस की प्रॉब्लम आती है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होगे, इस टाइप की अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो बेसिकली इनके रीजंस क्या है और इनके सॉल्यूशंस क्या है वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो जब भी अगर आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है तो इसके दो रीज़न्स हो सकते हैं। अगर होगी प्रॉब्लम सॉफ्टवेयर की तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप जाएंगे अपने आईफोन की सेटिंग्स में, देन आप क्लिक करेंगे जनरल पे, आप लोग सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करें। अगर कोई अपडेट अवेलेबल होगा तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपडेट करें, ठीक है। बट अगर इसके चांसेस की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा चांस है कि ये जो प्रॉब्लम आपको आ रही है वो आ रही हार्डवेयर की वजह से, ठीक है। अगर आपके डिस्प्ले में ही कोई इशू होगा हार्डवेयर से रिलेटेड तो इसके लिए आपको अपने आईफोन को जो है एप्पल के सर्विस सेंटर भेजाना पड़ सकता है, ठीक है। तो आप एक बार अपडेट करके ट्राई करें। अगर अपडेट करने के बाद भी ये प्रॉब्लम ठीक नहीं होती तो आप अपने आईफोन को एप्पल स्टोर भेजा सकते हैं। ओके, सो आई होप आप लोग को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.